अब डिजिटल इंडिया मुहिम के जरिये देश के कई पिछडे इलाकों की तस्वीर बदली जा रही है देश के पिछडे जिलों में शामिल आकांगशी जिला कोर्बा को डिजिटल इंडिया अभियान के तहत विशेश विकास योजना का लाब मिल रहा है यहां के सभी ग्राम पंचायतों को डिजिटल नेटवर्क से जोड़ने का काम किया जा रहा है 4G कनेक्टिविटी ने यहां शेहरों से लेकर देश दुनिया के लोगों को जोड़ने का काम किया है पेश है एक रिपोर्ट आज का युग संचार करांति का है आधुनिक भारत में डिजिटल इंडिया ने शेहर के साथ ही अग्रामीर छेतरों में भी क्रांति ला दी है इस युजना के तहट गाउं को भी 4G नेटवर्क से जोड़कर डिजिटल क्रांति की दिशा में नए आयाम लिखे जा रहे है 36 गड़ के कांग्शी जिलों में शामिल आधिवासी बाहुली कोरबा जिले में भी केंद्र सरकार की इस महत्वकांग्शी युजना का लाब देखा जा रहा है भारत संचार निगम लिमिटेट के मंदल अभियंता के मुताबिक डिजिटल इंडिया के तहट सभी ग्राम पंचायतों को डिजिटल नेटवर्क से जोड़ने का काम किया जा रहा है कुर्बा जिले के तीन विकास खंडों की 194 ग्राम पंचायतों में बिये संदल की 4G सेवाएं शुरू कर दी गई है कर लिया गया है 4G डिजिटल नेटवर्क से जुड़ जाने से अब कुर्बा जिले के शेहरी क्षेत्रों के साथ ही ध्रमेर्ट शेत्रों में भी स्कूल में डिजिटल क्लास्रूम और ऑनलाइन शिक्षा के साथ ही स्वास्त और बैंकिंग का कार्य असानी से किया जा रहा है डिजिटल इंडिया से एक नए भारत का निर्मान हो रहा है विदेशों में तो डिजिटल पहले ही अपने काफी तेजिस आ गया था लिकिंग मोदी जी आने के बाद में ये काफी अच्छी तिवर्ता से अपना काम कर रहे हैं लोग इसमें और इससे बहुत ज़्यादा सु केंद्र सरकार की संचार कांती की इस नई सोच ने 36 गड़ के गाउं की दशा और दिशा दोनों को ही बदल कर रख दिया है अकांग्षी जिले में शामिल कोर्बा भले ही विकास में दूसरे जिलों से पिछड़ गया हो लेकिन यहां विकास को गती देने के केंद्र सरकार के प्रयास अब रंग लाने लगे हैं ब्यरो रिपोर्ट जीडी नीउज